हाँ स्क्रेंड वाटसाब मरहाबा इस वीडियो से हम सीखेंगे ओफिस और वर्क प्लेस में हम अरभी में किस तरह के से बात्चीद कर सकते हैं इस वीडियो का आइडिया दिया था इम्तियाद हसन ने अगर आपके पाल भी को ऐसा आइडिया है आप चाहते हैं कि उस आईडिय और टॉपिक पे अरभी में वीडियो बनाई जाए कि अपना आइडिया और टॉपिक कमन बोक में हमार साथा Sw Messiah बनाई जाएगी इस वीडियो को हमने तीन भागों में बाटा है, यानि इस टोपिक को हमने तीन भागों में बाटा है, पहले भाग में हम सीखेंगे, ओफिस में जो टूल्स होते हैं, समान, उपकरण, साधन जिसको हम बोलते हैं हिंदी में, जैसे के स्टेपलर, पिन, कस्टूमर, बिजिसमे को आदि को कि कल वाले वीडियो हम सीखेंगे निल schabdों को यौफिस के अंदर किस तरीके से यूज कर सकते हैं हम और वीडियो नंबर तीन жो की लास्ट होगी परसो अने वाली वीडियो हम सीखेंगे office से लेकर घर तक जो हम रस्ते में बातचीत करते हैं चाहे हो metro पे busсе stand पर या taxi stand पर उस तरीगी की बातचीत हम अरभी में किस तहरा के शिक्र सकते हैं तो आज की वीडियो शुरू करते हैं और देख लेते हैं आज की हम वीडियो में क्या-क्या सीखने वाले हैं बिजनिसमेन अगर आपको बिजनिसमेन बोलना है अरबी में तब आप बोल सकते हैं रजुल अमाल रजुल अमाल रजुल का मतलब होता है आदमी, अमाल का मतलब होता है बिजनिस काम अगर आपको बोलना है बिजनिसमेन वो आदमी कारुबारी है तब आप बोल सकते हैं अरभी में रजुल अमाल रजुल अमाल गोट इट? रजुल अमाल बिजनिसमेन रजुल का मतलब होता है आदमी अमाल का मतलब होता है बिजनिस मिटिंग, ओफिस में जो मिटिंग होती है meeting को अर्वी में बोला जाता है इस्तेमा जलसा और meeting आपने इंडिया में या पाकिस्तान में देखा होगा कुछ मुलाना लोग जलसे करते हैं कुछ पोलिटीशन जलसे करते हैं जहाँ पर लोग इखटे होते हैं उसको बोलते हैं इस्तेमा ओफिस में अगर meeting हो रही है meeting को आप बोल सकते हैं इस्तेमा इस्तेमा इट्स मेंज मीटिंग इस्टी की टेप जो आपको पिच्चर में नजर आ रहा होगा इस्टी की टेप को आप बोल सकते हैं अर्वी में शरीत ला सक शरीत ला सक किसी भी तरीकी का टेप जो चुपकाने के काम में आता है उसको आप बोल सकते हैं शरीत लासक शरीत लासक आखिर में काकियावाद निकलना है शूरू में शाकियावाद निकलना है बड़े शाकी और आखिर में निकलना है आपको काकियावाद बड़े काकी शरीत ला सक शरीत ला सक उमीदे आपको समझ आ रहा होगा कोई डाउट हो तो कोशन बॉक्स का कमन खुला है वहाँ पर आप पूछ सकते हैं कुछ लिए सेंपलर जू आपको तत्ऊर में नदर आ रहा होगा अफस में मौझुद होता है स्टैपलर अर्बी में आप मों सकते है स्टैपलर को खाबिसा, खाबिसा, बड़े काफ के वाज निकलना है, खाबिसा, it means stapler, stapler को अरभी में बोल सकते हैं, खाबिसा, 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 खाबिस हासिबा, it means calculator ओफिस, जिसको हम हिंदी में बोलते हैं कारियार ले उर्दु में बोलते हैं दफतर अरभी में आप बोलेंगे मक्तब मक्तब ओफिस को अरभी में आप मक्तब बोल सकते हैं ओफिस में जैसे कुर्सी होती है, laptop होता है, computer होता है इसके लिए English के आप sentence यूज़ कर सकते हैं कुर्सी को कुर्सी ही बोल सकते हैं, आप laptop को laptop बोल सकते हैं और आप computer को computer बोल सकते हैं और अगर आपको अरभी में बोलना है STEM जिसको हम हिंदी में मोर बोलते हैं अरभी में आप बोल सकते हैं, ताबे, ताबे आपने देखा हुआ, passport लेकर जब आप immigration counter पर जाते हैं आपका passport लेकर वो लोग मोल लगाते हैं उस तरीकी की मोर को, STEM को अरभी में ताबे बोला जाता है जो हम office में भी देखते हैं अगर आप किसी office में काम करते होंगे तो आपने देखा हुआ की तरीकी की मोहाँ पर मोर, STEM मौजूद होती है जो हम किसी paper पर लगाते हैं अरभी में बोलेंगे आप उसको ताबे, ताबे, it means STEM, मोर SEAL एक तरीकी की SEAL मोर होती है जिसको हम अरभी में बोलते हैं खत्म यह मोर वहाँ यूज की जाती है आपने देखा हो कि लिफाफा बंद करना है तब आप उसको पर लगा देंगे SEAL मोर ताकि कुछ से कोई खोलना पाए यह आपने देखा हो कुछ कंपणी में घलत काम करती है तब कुछ सरकारी टीमें जाच करना के लिए आती है तो वहाँ पर उस कंपणी को ताला लगा के तालेकों पर एक मोल लगा जाती है उसको हम SEAL मोर बोलते हैं अरभी में बोलेंगा आप उसको खत्म खत्म उम्मीद है आप समझ पा रहा होंगे और जाधा बेतर के लिए मैंने आपकी पिच्चर भी दे दी है वीडियो में नदर आ रहा होगा आपको पिच्चर को देखे आप समझ सकते हैं SEAL मोर को बोलते हैं खत्म पेपर पेपर के लिए अरभी का शब्द यूस किया जाता है वरका वरका पेपर के लिए आप अरभी में बोल सकते हैं वरका जो पेपर होता है ना किसी भी तरीका का पेपर है आप उसको वरका बोल सकते हैं वरका इट्समीज पेपर होल पंच हॉल पंच एक मशीन का नाम होता है जिसको अरबी में बोला जाता है खर्रामा खर्रामा आपना ओफिसों में देखा होगा एक मशीन होती है जो कागस के बंडल में हॉल करती है ताकि हम जादा कागसों को एक साथ बांग सकें तस्वीर में पर आपको नजर आ रहा होगा, आपकी नजरों से ये मशीन ज़रूर गुजरी होगी अगर आप किसी ओफिस में काम करते हैं होल पंच, एक मशीन का नाम होता है जिसे अरभी में बोलते हैं हम खर्रामा से रही जिसको हम उर्धु में बोलते हैं और हिंदी में बोलते हैं मुरतब, रातिव, माश अब यह आपको देखना होगा क्या आपकी कंट्री में क्या शब्द यूज किया जाता है से रिली के लिए, वेतन के लिए अगर मैं गलत नहीं हूँ तो शायद माश कोईद कंट्री में यूज किया जाता है और रातिब सजुदी अरब में और मुरत्ब बहरीन उमानुवान में शायद यूज किया जाता है बाकि आप वीडियो के नीचे धरूर बताना कि आपकी कंट्री में आप तंखे के लिए कौन सा शब्द यूज करते हैं रातिब यूज करते हैं आप माश यूज करते हैं या मुरत्ब यूज करते हैं Got it? तो आपको अगर सेर लिए बोलना है अब आप बोल सकते हैं माश, रातिब, मुरत्थब तीनों शब्द ठीक हैं डिपेंड के आपके कंट्री में क्या यूज किया जाता है मेनीजर के अरभी तो 90% लोग जानते हैं तो इसे रटने के कोई शुरूबत नहीं है मेनीजर को बोलते हैं मुदीर, मुदीर डेज बिन, ओफिस के अंधर जहां पर कुड़ा हम रखते हैं एक बोक्स के अंधर डेज बिन जिसको बोलते हैं अरभी में बोल सकते हैं आप उसको सलत नफायात सलत नफायात आखिर में ता की आवाद निकलेगी, शुरुवाद में निकलेगी छोटे शीन की आवाद सलत नफायाद विसे picture से भी आप समझ जाएंगे सलत नफायाद, it means डेजबीन प्रिंट प्रिंट को अर्बी में बोलते हैं तबा तबा देखा होगा आपने ओफिस में प्रिंटर होता है, जब उसमें से हम कुछ निकालते हैं प्रिंट करते हैं कोई भी चीज कोपी या वर्गा या कोई पेज उसके लिए अर्बी में यूज़ किया जाता है तबा तबा, इसमें इस प्रिंटर मशीन ही होती है भी देख करीए किये। प्रिंटर मशीन को आप बोल सकते हैं तबा तबा अ बाए कस्थमर का स्थमर को अर्बी में बोला जाता है जुबूण जबून और आप कस्टूमर को अमीन भी बोल सकते हैं अमीन अमीन एंड जबून दोनों शब्द कस्टूमर के लिए यूज में लिए जाते हैं सीजर हिंदी में बोलते हैं केची अरभी में बोलेंगे आप मागस मागस खेची को अरभी में आप बोल सकते हैं मागस इंगलिज में सीजर हिंदी में केची अरभी में मागस मागस इसमीं केची किसी भी तरीकी केची है उसको आप बोल सकते हैं सबजी काटने वाली केची हो कपड़ा काटने वाली हो होस्पिटल में यूज़ करने वाली या ओफिस में यूज़ करने वाली केची हो किसी भी तरीकी केची को आप बोल सकते हैं मागस मागस एक कटर होता है जिससे हम काटते हैं केची की तरीके का उसको भी आप मागस बोल सकते हैं मागस के चिड़, टूल को अरभी में बोलते हैं अदात, बोल सकते हैं आप, जैसे के एक्जामपल हम हिंदी में बोलते हैं उपकरण, साधन, चाहें आप AC का काम करते हैं, वहाँ पर भूσ सारे जो हत्यार होते हैं, जिससे आप रिपेरिंग करते हैं, या बिजली का काम करते हैं जिससे आप रिपेरिंग करते हैं उस तरीके के जो ज़्यादा समान होता है उनको हम बोलते हैं अर्भी में आदात आदात ओफिस में भी बहुत सारे समान होते हैं जो आपको तस्वीर में नदर आ रहा होगा पेन होता है कोपी होता है इस तरीके के जो ज़्यादा समान हो उनको बोलते हैं इंग्लिश में टूल्स और हिंदी में उपकरेंट साधन अर्बी में बोलेंगे आप आदात या आप अदद भी बोल सकते हैं अदद पिन पिन जो हम पेपर को जॉइन करने के लिए इस्तेमाल में लेते हैं आपने देखा हो ओफिस में मौझूद होंगी इस तरीकी की पिन है पिन को अर्बी में बोलते हैं दब्बूस दब्बूस इसमें पिन सुई की तरीकी की जो पिन होती है यह किसी भी तरीकी की पिन हो ज दब्बूस बोल सकते हैं और अगर आपको किसी महीला को बोलना है बिजनिस वूमेन वो महीला कारूबारी है तब आप बोल सकते हैं सेदा अमाल सेदा अमाल सेदा अमाल इट्समेंज बिजनिस वूमेन वो महीला कारूबारी है महीला कारूबारी है आप बोल सकते हैं जिसे मैंने बताया था आपको अमाल का मतलब बता बिजनिस सेदा यहाँ पर वुमेन के लिए इस्तेमाल में लिये जाता है सेदा अमाल बिजनिस वुमेन टेबिल यह के वाइब हम पढ़ चुके हैं शुरुआत की वीडियो में भी एक बार रिपीट कर देते हैं इसको टेबिल को बोलता है मक्तब मक्तब, मक्तब ओफिस को भी बोला जाता है जैसा हमने शुरुआ पड़ा था ओफिस को भी बोलता है मक्तब और ओफिस में जो मेज यूज की जाती है जिसको हम टेबिल बोलते हैं डाइडी को अरभी में आप बोल सकते हैं मुफक्किरा, मुफक्किरा, मुफक्किरा है, डाइडी उस चिसको बोलते हैं जहाँ पर हम कोई important note, note करते हैं, हमारे को important message होता है या कुछ भी हमें लिखना होता है, जो हमारे हमेशा आसपस रेती है, डाइडी, अरभी में बोलेंग कोपी को बोलते हैं नुस अब जान लीजी कोपी किस कौन सवाला कोपी है यह लिखने वाली कोपी नहीं है। यह कोपी वह है आपने देख़ो computer में कोपी-paste करना है जो और लिखावा था एक वो दूसरा है आपके अगर से प्रेंट्र होता है अगर आपसे कोई बोलता है इस पेपर की कोपि कर दो तब वह съखता है कि नुसवरगा नुसवरगा इतर्स पेपर की कोपी कर दो वरगा मतलब पेपर नुस मतलब कोपि और आपने देखा पर वर्साब या email यूज़ करते हैं, तो using the address Female Вотup प्रेंड को अगर्सिद भेजना है तब न फोपी करते हैं, फिर जाकर प्ेस्ट करते हैं जू जो ज़ाई कि पैस्ट करते हैं जो वो कपी हुती है उसकोपी को बोलते है नूस अरभी में उमीद है आपके समझ में आ गया होगा नुस इसमें इस कोपी इस्टेपलर जो आपको तत्वीर में भी नजर आ रहा होगा ओफिस में मुझूद होता है इस्टेपलर अरभी में आप बोल सकते हैं इस्टेपलर को इस्टेपलर को अरभी में बोल सकते हैं इस्टेपलर को एक दूसरे शब्द से भी यूज़ किया जाता है साओधी अरभ में दबासा भी यूज़ किया जाता है इस्टेपलर के लिए तो हो सकता है आपको ओफिस में या आपका आसपास स्टेपलर को दबासा बोला जाए तो आप कंफ्यूज ना हो दबासा और खाबिसा दोनों का एकी माइन है स्टेपलर अब दबासा बोल सकते हैं स्टेपलर के लिए या बोल सकते हैं खाबिसा Notebook Notebook को अभी में दो शब्दों से इस्तेमाल किया जाता है पेला है दफ्तर और दुसरा है खुर्रासा इन दोनों को यूज किया जाता है Notebook के लिए Notebook उसे बोलते हैं जहांपर हम अपना कोई important message या किसी का mobile number note करते हैं एक छोटी सी जो बुक होती है जो हमारे पास हमेशा रहती है Notebook को दफ्तर और खुर्रासा इन दो शब्दों से यूज किया जाता है Notebook, दफ्तर, और खुर्रासा खुर्रासा पेल्ट के लिए जो अर्बी का शब्द यूज किया जाता है उसे हम बोलते हैं कलम जो कि हम हिंदी और उर्दू में भी यूज करते हैं तो इसके लिए जादा रटने की जूरुवत नहीं है बस याद रखिए अर्बी में जो शब्द यूज किया जाता है पेल्बी के लिए उसे हम कलम शब्द से यूज करते हैं इसी तरीके से बुक जो हम इंगलिश में बुक बोलते हैं हिंदी में और उर्दू में जो यूज करते हैं किताब वही शब्द यूज किया जाता है अर्बी के लिए भी तो आप इसको भी टेटने की जरूरत नहीं है आप किताब से अपना काम चला सकते हैं बोलके यह दो शब्द भी सीखना बहुत जरूरी है बहुत आगे आपको इसकी जरूरत पढ़ने वाली है वैसे तो जानते हैं आप लोग लेकिन इक पर रिपीट करा रहा हूं मैं आप को इसमौल छोटे को अर्भी में बोलते हैं सगीर सगीर जानते होंगे आप लोग लेकिन वीडियो में आगे इसका इस्तिमाल बताऊँगा किस किस तरीके से ओफिस में कर सकते हैं इसमौल छोटे के लिए सगीर यूज किया जाता है शोट के लिए और बड़े के लिए यू इस्तेमाल बताऊँगो कि कितने तरीके साथ इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, नए नए तरीके से, Small, सगीर, छोटा, Big, कबीर, बड़ा, Got it? अजय कर सकते हैं, बड़ा, Got it?